हेलो दोस्तों, koodkala में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं लाई हूँ navratri के लिए एक बहुत ही आसान और खूबसूरत आइडिया। तो इसको बनाने के लिए हमें चाहिए यहाँ पर कार्डबोर्ड का एक बॉक्स। तो मेरे पास ये एक बॉक्स था जिसका नीचे का पार्ट मैं यूज़ करने वाली हूँ और ऊपर का जो इसका लिड है उसको हम पेपर कटर की हेल्प से कट करके अलग निकाल देंगे। तो यहाँ पर आप कोई भी थोड़े से बड़े साइज़ का कार्डबोर्ड का बॉक्स ले सकते हैं और इसके अंदर हम अपनी देवी जी को भी रखेंगे। तो अपनी देवी जी के अकॉर्डिंग ही आप कार्डबोर्ड के बॉक्स का साइज़ जो है वो चुन सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने ले लिया है ये येलो कलर का एक बहुत ही खूबसूरत सा कपड़ा जो है मेरे पास बचा हुआ रखा था, नया ही है, तो इसको मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। तो इसको हम इस कार्डबोर्ड के बॉक्स के अंदर इस तरीके से चिपकाएंगे, यानी कि नीचे इसकी सारी वॉल्स पर हमें अपने कपड़े को चिपका देना है। बाहर की साइड से थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है बाहर, क्योंकि हम बाद में लेस लगाएंगे अंदर की साइड से, लेकिन अच्छे से हमें इसको चिपकाना है। तो इस तरीके से हम हर तरफ से फेविकॉल और ग्लू गन की हेल्प से अपने कपड़े को अंदर की तरफ इस तरीके से चिपका लेंगे। तो देखिए, ये मैंने चिपका लिया है कपड़े को अंदर की तरफ और बाहर की तरफ थोड़ा बल्कि सा है, लेकिन उसको हम बाद में कवर कर देंगे आ, किसी लेस की हेल्प से। अब अंदर की तरफ लगा रहे हैं हम एक लेस। तो ये मेरे पास दो तीन कलर की मिली जुली सी लेस थी जो इसके साथ काफ़ी सुंदर लग रही थी येलो कलर के साथ। तो मैंने चारों तरफ इसके ये लेस लगा दी और बाहर की तरफ मेरे पास ये काफ़ी चौड़ी सी एक बुकरम वाली लेस थी, वो मैं यहाँ पर लगा रही हूँ। अगर आपके पास इतनी चौड़ी वाली कोई लेस ना हो तो आप एक ही लेस को दो या तीन बार थोड़ी थोड़ी दूरी पर लगाकर भी इसको कवर कर सकते हैं। थोड़ा सा हमें गहराई वाला बॉक्स चाहिएगा इसमें, जैसे थ्री डी बॉक्सेस होते हैं ना दोस्तों, कुछ कुछ उसी तरीके का आइडिया ये मेरे दिमाग में आया था। यहाँ पर हम पीछे बैक साइड में लगा रहे हैं एक पैच। तो ये तो रेडीमेड पैच है, लेकिन आप चाहें तो बनाकर भी लगा सकते हैं। बुकरम के ऊपर कलर कीजिए और उसके ऊपर कुंदन स्टोन्स और बॉल चेन्स वगैरह लगाकर आप इस तरीके के पैच जो है वो रेडी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने ली है ये बॉल चेन और ये है डेकोरेटिव घंटियाँ। तो यहाँ पर ये बॉल चेन को मैंने इसके जो होल होता है उसमें पिरोकर यहाँ पर इसको मैं चिपका लूँगी। इसको घंटियों को हम जो है इसके अंदर हैंग करने वाले हैं, जो हमने बॉक्स तैयार किया है। यहाँ पर हम एक पॉम पॉम लगा देंगे ताकि जो ये हमारा चिपका हुआ हिस्सा है वो इतना विजिबल ना हो। तो यहाँ पर पहले मैंने केवल ग्रीन कलर का पॉम पॉम लगाया था, पर बॉक्स के अंदर लगाने के बाद मैंने एक पिंक कलर का पॉम पॉम और लगा दिया था, उससे ये और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। अब इसको लगाने के लिए देखिए कहाँ लगाना है हमको, जो बॉक्स का जहाँ पर हमने पैच लगाया है उसके ऊपर वाली जो वॉल है उस पर हमें अपने इस घंटी को ना इस तरीके से चिपकाना है। अब क्योंकि बॉल चेन बहुत ही पतली है तो अगर हम इसको ऐसे ही चिपकाएँगे तो ये बार बार गिरने का डर रहेगा। तो यहाँ पर भी हमने लेस का एक टुकड़ा कट करके अपनी वॉल पर बॉल चेन को इस तरीके से चिपका दिया है। तो ये ना काफ़ी मजबूती से आपका चिपक जाएगा। और देखिए यहाँ पर ग्रीन पॉम पॉम के साथ दूसरी तरफ मैं लगा रही हूँ पिंक कलर का पॉम पॉम, तो उससे ये जो घंटियाँ हैं ना ये काफ़ी खूबसूरत जो है हमारी लगने लगी थी। अब बॉक्स की जो है हमारी थोड़ी सी किनारी जो है वो चमक रही थी, तो उसको कवर करने के लिए यहाँ पर आप कोई भी सिल्वर चेन, बॉल चेन, कोई भी लेस पतली सी कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सिल्वर लेस की जो है डबल लाइन जो है इस पर चिपका रही हूँ। तो दो साइड में ये मैं इसको चिपकाऊंगी जहाँ पर मेरा बॉक्स जो है वो थोड़ा सा विजिबल हो रहा है और इससे एक थोड़ा सा रिच लुक भी हमारे इस Darbar में जो है वो आ जाएगा। तो इस तरीके से हमने ये बना लिया। और उसके बाद यहाँ पर ली है मैंने गोल्डन कलर की ये फॉर्म वाली शीट जो ग्लिटर वाली आती है। और यहाँ पर जो है एक मैंने कलर की शीशी का ढक्कन ले लिया है छोटे वाला, और उससे हम दो इस तरीके के सर्कल जो है वो कट कर लेंगे। ये कट करने के बाद यहाँ पर मैं इनके ऊपर चिपकाने वाली हूँ शुभ लाभ। तो जो मैं यहाँ पर शुभ लाभ चिपकाने वाली हूँ वो है रेडीमेड। तो ये रेड कलर के थे इसलिए मैंने यहाँ पर नीचे गोल्डन कलर की शीट कट की है। आप चाहें तो गोल्डन कलर की शीट के ऊपर बॉल चेन से भी शुभ लाभ लिख सकते हैं या फिर थ्री डी आउटलाइनर से भी लिख सकते हैं। तो इनको हम यहाँ पर चिपका देंगे और चिपकाने के बाद इनको हम कहाँ पर चिपकाने वाले हैं वो वीडियो में आप आगे देखिएगा, क्योंकि जो हमारी घंटियाँ हैं वो बॉल चेन से लटकी हुई हैं और बॉल चेन काफ़ी पतली हैं, तो उनको थोड़ा सा और अच्छा सा लुक देने के लिए मैं ये शुभ लाभ उन बॉल चेन्स के ऊपर लगाने वाली हूँ। उससे पहले मैं यहाँ पर इनके ऊपर एक एक कुंदन जो है वो चिपका रही हूँ ग्रीन कलर का, और अब हम इसको अपने बॉक्स में चिपका देंगे। तो कैसे चिपकाना है देखिए, ये जो हमारी घंटियाँ चिपक रही हैं इनको पहले बॉक्स को अपना सीधा कर लेंगे, क्योंकि अगर हम उल्टी तरफ लिटा के करेंगे ना तो ये फिर उल्टा सीधा इधर उधर चिपक जाएगा। तो जो फ्रंट वाली साइड है वहीं पर हमें इसको चिपकाना है, ताकि जब ये बॉक्स हम सीधा खड़ा करें तो ये शुभ लाभ जो है वो हमारा फ्रंट की साइड में चिपका दिखा चिपका हुआ दिखाई दे। उसके बाद यहाँ पर मैंने कलर की एक शीशी ले ली है, खाली वाली, भरी हुई भी ले सकते हैं, सिर्फ सर्कल बनाने के लिए मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। दिमाग नहीं चल रहा है दोस्तों, दो होली इतनी खेल ली है मैंने, अभी तक कलर नहीं उतरा है, और होली में इतनी ज़्यादा बिजी रही कि वीडियोस भी नहीं बना पाई, उसके लिए आप सबसे सॉरी। लेकिन अब कोशिश करूँगी कि रेगुलरली आपको जो है वीडियोज़ में ज़रूर बताती रहूँ, भेजती रहूँ। और यहाँ पर देखिए रेड glitter sheet में से मैंने दो छोटे छोटे से मटकियाँ कट कर ली हैं और ग्रीन कलर की शीट में से मैं उनके पत्तों को इस तरीके से ड्रॉ करके और कट कर लूँगी। तो मैं ये बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही इजी सा आइडिया लेके आई हूँ आपके लिए। ये कट करने के बाद देखिए इस जो हमने नीचे मटकी बनाई है ना, उसके ऊपर अपने ये पत्ते वाला जो glitter sheet है उसको ड्रॉ कर लेंगे और इस घड़े के ऊपर एक छोटी सी लेस को जो है मैं इस तरीके से कट करके चिपका दूँगी। तो ना ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है और ना ज़्यादा टाइम लगाने की ज़रूरत है और बहुत ही जल्दी से बहुत ही सुंदर सा आपका एक जो है navratri की डेकोरेशन का आइडिया जो है वो बन के रेडी हो जाएगा। अब इनको हमें यहाँ पर चिपकाना है, तो चिपकाने के लिए थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए। तो सपोर्ट के लिए यहाँ पर मैं उन्हीं ढक्कनों का यूज़ कर रही हूँ जो मेरे पास एक्स्ट्रा पड़े रहते हैं और इन ढक्कनों को पहले मैं अपने इस बॉक्स में इस तरीके से दोनों किनारों पर चिपका दूँगी और चिपकाने के बाद इनके आगे फ्रंट में glue लगाकर अपने जो ये हमने मटकियाँ तैयार की हैं, कलश तैयार किए हैं, उनको हम यहाँ पर लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रंट में glue लगा दी मैंने और यहाँ पर दोनों तरफ में मटके को हम कलशे को जो है इस तरीके से चिपका देंगे। उसके बाद दोस्तों आप इसके बीच में रख सकते हैं अपनी दुर्गा माता की कोई तस्वीर रख सकते हैं या फिर कोई मूर्ति हो तो वो रख सकते हैं। मैंने देखिए जो एक बार पहले आपको डॉल से दुर्गा माता की तस्वीर बनाना सिखाया था वो मैं यहाँ पर रख रही हूँ और वो कैसे बनानी थी वो आप मेरी पिछली वीडियोस में देख सकते हैं। मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी। तो देखा दोस्तों आप किस तरीके से बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही कम सामान के साथ बहुत ही आसानी से एक बहुत ही खूबसूरत आइडिया जो है वो navratri के लिए तैयार कर सकते हैं। आपको ये आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आगे वीडियोस में आप क्या-क्या देखने चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में एक नए आइडिया के साथ। तब तक के लिए बाय।